टीम इंडिया के दिगज गेंदबाज जस्पृत बुम्रा कमर में चोट की वज़ा से औस्टेलिया में खेले जाने वाले पूरे T20 वर्ल्लकप से बाहर हो गए हैं अभी हाल ही में BCCI अद्रक्ष सौरफ गांगुली और टीम इंडिया के हेड कोच राहूल ड्रविड ने बुम्रा के T20 वर्लकप से पहले ठीक होने की आशंका जताई थी लेकिन सौंबार रात BCCI ने ओफिशियली एलान कर दिया कि जस्पृत बुम्रा पूरे T20 वर्लकप से बाहर हो गए हैं बाहर होने के बाद खुद जसी ने भी अफसोस जताया है यहां सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या बुम्रा के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट से ज़ादा IPL माईने रखता है दरासल चस्पृत बुम्रा पिछले कुछ सीजन से मुंबई इंडियन के लिए लगातार मैच खेल रहे हैं दोजार बाइस IPL में भी इस 28 वर्षे खिलाडी ने लगातार 14 मैच खेले थे वहीं इंटरनेशनल T20 क्रिकेट की बात करें तो इस साल बुम्रा ने सिर्फ 5 ही मैच खेले हैं जहां तक वर्ग लोड का सवाल हो तो बुम्रा को इस साल के शुरुआत में वेस्ट इंडिस के खिलाफ हुई T20 सिर्फ में आराम दिया गया था उसके बाद उन्होंने श्री लंका के खिलाफ हुई सिर्फ में वापसी की थी को रेश्ट दिया गया था अब बुम्रा ने और श्रेलिया के खिलाफ हुई T20 सिर्फ में लंबे समय वाद वापसी की थी लेकिन इस सिर्फ के दो मुकाबले खेल कर एक बार फिर वहे चोटिल हो गए और साउट अफरीका सिर्फ के साथ साथ वर्ल्ल कप से भी बाहर हो गए कुल मिलाकर बुम्रा ने इस साल पाँच टेस्ट मैच, पाँच बंडे और पाँच T20 आई मुकाबले खेले हैं यानि बुम्रा ने इस साल 29 मैच खेले हैं जिसमें 15 इंटरनेशनल और 14 IPL के मैच हैं वहीं 2021 में भी बुम्रा ने सिर्फ पूरे साल में 14 इंटरनेशनल मैच खेले थे जिसमें कुल 5 T20 आई मैच शामिल थे मगर IPL 2021 में तेल मैने में ही मुंबई इंडियन्स के लिए उन्होंने पूरे 14 मुकाबले खेल लिये थे अब अगर इतना रेस्ट और ब्रेक मिलने के बावजूद भी बुम्रा इंटरनेशनल क्रिकेट में जोटिल हो रहे हैं तो इसके दोशी खुद जस्प्रित बुम्रा ही हैं अंतर राष्ट्रे क्रिकेट में कई ऐसे खिलारी भी मौजूद हैं जो खुद को फिट रखने के लिए किसी भी T20 लीग में नहीं खेलते इसका सबसे बड़ा उधारण है और शिलिया के तेज गेंदबाज मिचल स्टार्क स्टार्क ने लंबे समय से कोई भी IPL या BBL का मैच नहीं खेला है मिचल T20 लीक्स के बजाए इंडरनेशनल क्रिकेट को जादा प्राप्मिता देते हैं बुम्रा को भी खुद को फिट रखने के लिए मिचल स्टार्क से कुछ सीख लेनी चाहिए दोस्तों क्रिकेट से जोड़ी तमाम कबरें लगातार प्राप करने के लिए क्रिक टुडे टीवी को अभी सब्सक्राइब करें खबर पसंद आई तो इस खबर को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें फिलाल के लिए धन्यवाद